नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news। मैं काशिफ अली एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने। आज हम बात करेंगे कर्नाटक की। कर्नाटक में जेडीएस और कांग्रेस के बीच कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है और जाहिर सी बात है कि कर्नाटक और जेडीएस ने मिलकर वहां सरकार बनाए हुए हैं और जिस तरीके से वहां पर पूरी तरीके से सरकार बनाई गई थी, जिस तरीके से पूरा एक हमने कह सकते हैं सियासी ड्रामा चला था, फिर उसके बाद सरकार बनी थी, लेकिन अभी फिलहाल वहां पर कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। और कह सकते हैं कि जनता दल सेकुलर जो है वहां पर के अध्यक्ष और पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा ने कहा है कि कर्नाटक में किसी भी सहयोगी की ओर से गठबंधन धर्म का उल्लंघन हुआ तो कांग्रेस जेडीएस सरकार के अंत का कारण बनेगा। जी हां, उन्होंने साफ तौर पर कह दिया है कि अगर किसी भी गठबंधन सहयोगी की तरफ से अगर कोई भी बात ऐसी सामने आती है तो कांग्रेस जेडीएस का अंत उसकी वजह बन जाएगा और वहां पर सरकार गिर सकती है। यानी साफ तौर पर कहा जा सकता है कि वहां पर लगातार नेता लोग आपस में बयानबाजी कर रहे हैं, एक दूसरे के खिलाफ बयान दे रहे हैं। इससे ये साफ तौर पर कहा जा सकता है कि कर्नाटक में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। और साथ ही साथ देवगौड़ा ने ये कहा कि अगर कांग्रेस जेडीएस का सा-, साथ छूटेगा तो इससे सांप्रदायिक ताकतों को फायदा मिलेगा। यानी उन्होंने इशारों इशारों में भारतीय जनता पार्टी पर भी निशाना साधा है। यानी साफ तौर पर कहा जा सकता है कि एच डी देवगौड़ा, अ, जो पूर्व प्रधानमंत्री भी हैं, वो साफ तौर पर कहते, कह रहे हैं कि हमें, अ, थोड़ा सा जो बयानबाजी है उससे बचना चाहिए। और साफ तौर पर ये भी कह रहते हुए नजर आ रहे हैं कि अगर महागठबंधन का किसी ने भी उल्लंघन किया तो उसका नुकसान कांग्रेस जेडीएस को उठाना पड़ सकता है। अ, पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा ने ये बात कही है। उन्होंने कहा कि अगर किसी ने भी सोचा कि वो श्रेष्ठ है या गठबंधन सहयोगी पर हावी होने की सोचता है तो वो सही नहीं है, ये बात वो कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि इतना ही नहीं, कोई भी सहयोगी दल गठबंधन धर्म का उल्लंघन करता है तो वो विनाशकारी होगा, राज्य में सांप्रदायिक शक्तियों को लाभ मिलेगा। उन्होंने कहा कि कर्नाटक में सांप्रदायिक ताकतों को किनारा रखने के लिए गठबंधन किया गया है। उनका साफ तौर पर कहना है कि जनता दल सेकुलर का, अ, कहना है कि जो कांग्रेस के साथ गठबंधन किया है उसका एक ही मकसद है कि सांप्रदायिक ताकतों को रोके रखना, और शायद इसी वजह से पूरे देश में अब lok sabha चुनावों से पहले महागठबंधन भी कहा, किया जा रहा है और जिसमें कहीं ना कहीं ये एच डी देवगौड़ा की एक नसीहत भी हो सकती है और एक चेतावनी भी हो सकती है। यानी इशारों इशारों में वो कई चीज़ें लेकर चलना चाह रहे हैं। वो कांग्रेस को भी नसीहत दे रहे हैं और बाकी जो महागठबंधन में शामिल लोग होंगे उसको भी कर्नाटक के गठबंधन के सहारे इशारों इशारों में कई बातें कह रहे हैं। यानी उसको समझने की ज़रूरत है। यानी वो कहना चाह रहे हैं कि अगर अगर कोई भी अपने आप को श्रेष्ठ मानेगा, कोई अपने आप को गठबंधन के उसूलों पर हावी करेगा तो उसके लिए नुकसानदायक होगा और साथ ही राज्य के लिए भी विनाशकारी साबित हो सकता है। थोड़ा सा इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है और जो सांप्रदायिक ताकतें हैं उनको हावी नहीं होने देना है। साथ ही साथ ये देवगौड़ा का बयान जेडीएस के वरिष्ठ नेता वासवराज होराती के उन आरोपों के मद्देनजर आया है जिसमें उन्होंने कांग्रेस पर गठबंधन कर, धर्म का उल्लंघन करने और मुख्यमंत्री एच डी कुमारस्वामी को शांति से कामकाज नहीं करने देने का आरोप लगाया था। जी हाँ, जो जेडीएस के वरिष्ठ नेता हैं बासवराज होरती, उन्होंने आरोप लगाया था कि कांग्रेस गठबंधन का उल्लंघन कर रही है और जो मुख्यमंत्री एच डी कुमारस्वामी उनको काम करने नहीं दिया जा रहा है। उसके बाद ये बयान सामने आया है। साथ ही साथ हालांकि देवगौड़ा ने होराती के बयान को लेकर गए पूछे गए सवाल को तवज्जो नहीं दिया और कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री गठबंधन सरकार चलाने के प्रति अनुत्सुक थे। जी हाँ, उन्होंने हालांकि जब देवगौड़ा से ये सवाल पूछा गया तो उन्होंने थोड़ा सा इस सवाल के जवाब से किनारा कर लिया। यानी फिलहाल लेकिन उन्होंने कहा कि जो पूर्व मुख्यमंत्री थे वो सरकार चलाने के बिल्कुल अनिच्छुक थे। उन्होंने कहा कि मुझे नहीं लगता कि सिद्धारमैया की ये मंशा भी देखिए कि वो पाँच साल के लिए मुख्यमंत्री थे, स्वाभाविक है कि वो अपने कार्यक्रमों को लागू करना पसंद करेंगे, कुछ के इसी पर आपत्ति हो सकती है। ये सब नाटकीय हालात में हुआ और सभी पार्टियों में होता है। होराती कांग्रेस जेडीएस गठबंधन समन्वय समिति के प्रमुख हैं। उन्होंने सिद्धारमैया पर निशाना साधते हुए आरोप लगाया था कि सरकार को सुचारू रूप से चलाने के लिए वो प्रति अनिच्छुक थे। यानी साफ तौर पर कहा जा सकता है कि कांग्रेस और जेडीएस के बीच कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। जो बयानबाजी कर रहे हैं कांग्रेस और जेडीएस के नेता, उसका वहां पर दुष्परिणाम नजर आ सकता है। इस बात को पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा कह रहे हैं। बहरहाल कर्नाटक की राजनीति जिस तरीके से आ, करवट बदल रही है और कर्नाटक की जो राजनीति इस वक्त जोर मार रही है, उससे ये अंदाज़ा लग रहा है कि कर्नाटक में हो सकता है कि अगर लगातार ये इस तरीके की चीज़ें चलती रहीं, लगातार इस तरीके के चीज़ों को देखते रहे तो कहीं ना कहीं कांग्रेस और जेडीएस का जो गठबंधन है वो टूट सकता है, टूट सकता है, क्योंकि जाहिर सी बात है कि कांग्रेस पर लगातार आरोप लग रहे हैं कि वो गठबंधन का उल्लंघन कर रही है और एच डी कुमारस्वामी जो मुख्यमंत्री हैं कर्नाटक के, उनको काम नहीं करने दे रही है शांतिपूर्वक। अब ऐसे में अगर मान लीजिए जैसे कि अगर हाँ, इससे कई मायने निकाले जा सकते हैं। एक तो यह है कि जैसे उत्तर प्रदेश, अब जैसे हम कह सकते हैं कि उस वक्त 2019 के lok sabha चुनाव की तैयारी चल रही है, महागठबंधन को लेकर लगातार समीकरण बैठाए जा रहे हैं और ऐसे में जो राज्यों में जो जो पार्टियां हैं उनके जो आपस में गठबंधन हुए हैं, अगर वहाँ पर खींचतान चल रही है तो इसका नुकसान 2019 के lok sabha चुनाव में उठाना पड़ सकता है, कांग्रेस को भी उठाना पड़ सकता है। यानी कांग्रेस इस वक्त बहुत फूक फूक कर कदम रख रही है, क्योंकि अगर 2019 का चुनाव सर पर नहीं होता तो वो अलग होने का या फिर अपने ताव दिखाने का वो एक कदम उठा सकती थी या कुछ भी ऐसा फैसला ले सकती थी। लेकिन अभी कांग्रेस कुछ भी ऐसा नहीं करना चाहती कि चुनाव से पहले कर्नाटक में सरकार गिर जाए या जेडीएस से उसकी तलखियां हो जाएं या फिर कुछ इसी तरीके से वो नहीं चाहती, क्योंकि अगर जेडीएस से तलखियां होती हैं तो कर्नाटक में lok sabha चुनाव की ज़मीन पर काम करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। ऐसे में कांग्रेस बहुत ज़्यादा फूक फूक का कदम रख रही है। लेकिन फिलहाल ये जो एच डी देवगौड़ा ने जो नसीहत दी है, चेतावनी हम इसको भी कह सकते हैं, ये राहुल गांधी को बड़ा थोड़ा परेशान कर सकती है, क्योंकि कर्नाटक में किस तरीके से कांग्रेस ने अपने आप को, अपनी जो अहंकार था उसको थोड़ा सा नीचे रखा और उसने सरकार का नहीं होता मुख्यमंत्री का जेडीएस को पद दे दिया। यानी जो कभी कांग्रेस, कभी कहा जाता था कि कांग्रेस कभी झुकती नहीं थी, और यही क्या कांग्रेस ने झुकी। लेकिन उसके बाद देखिए कांग्रेस की भी अपनी कुछ मजबूरियाँ थीं, क्योंकि जिस तरीके से लगातार कांग्रेस इन पांच राज्यों से पहले अगर हम देखें, फिलहाल जो तीन राज्यों में सरकार बनाई है, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान, इसके अलावा हम देखें तो कांग्रेस की बिसात बहुत कमज़ोर होती जा रही थी, लगातार कांग्रेस हारती जा रही थी। उत्तर प्रदेश का चुनाव भी काफ़ी हारा, फिर उसके बाद उससे पहले भी देखा हमने कई और राज्यों में, गुजरात में चुनाव हारी कांग्रेस। तो इस वजह से कांग्रेस पार्टी का बहुत ज़्यादा बैकफुट पे जाना मजबूरी हो गया था। ऐसे में अगर कांग्रेस कर्नाटक में अपना दमखम दिखाती, अपना अपना अहंकार दिखाती या अपना एक हम कह सकते हैं कि अपने अंदर वो ईगो लाती कि नहीं हम सरकार तो हम चलाएंगे, तो फिर थोड़ा सा मुश्किल हो जाता। और यही वजह थी कांग्रेस ने बैकफुट पर गई और जेडीएस के साथ गठबंधन किया। हालांकि गठबंधन जब से हुआ है लगातार कुछ ना कुछ ऐसी खबरें आ रही हैं जिससे लग रहा है कि कांग्रेस और जेडीएस के बीच कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। यानी वहाँ जो देवगौड़ा ने कहा है कि अगर गठबंधन का धर्म नहीं निभाएगा कोई भी तो उसका दुष्परिणाम होंगे, विनाशकारी परिणाम होंगे और साथ ही साथ ये जेडीएस और कांग्रेस के गठबंधन का अंत भी करेगा। यानी साफ तौर पर उनका कहना है कि दोनों पार्टी के नेताओं को अपनी बयानबाजी पर थोड़ा सा अंकुश लगाना चाहिए, जिससे कि देश राज्य में कोई जो सांप्रदायिक ताकतें हैं वो हावी ना हो जाएं, क्योंकि अगर मान लीजिए गठबंधन टूटता है, सरकार गिरती है, चुनाव होते हैं, तो फिर दोबारा से बीजेपी सत्ता में वापसी कर सकती है। इसी वजह से देवगौड़ा का ये बात कहना है। बहरहाल पूरे देश में इस वक्त महागठबंधन की तैयारी चल रही है और इस वक्त सारे नेता एक प्लेटफॉर्म पर आने की कोशिश कर रहे हैं, जो विपक्षी नेता हैं, और वो चाह रहे हैं किसी सूरत से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जीत को रथ को रोका जाए और कहीं ना कहीं एक ऐसी सरकार बनाई जाए जो कहीं जो एक बेहतर करे और हम कह सकते हैं कि वो एक जो जिस तरीके सांप्रदायिक माहौल तैयार किया जा रहा है धर्म के नाम पर, उसको थोड़ा सा बेहतर करने की कोशिश की जाए। बहरहाल कर्नाटक में जिस तरीके से देवगौड़ा का ये बयान आया है, इससे कांग्रेस पार्टी, राहुल गांधी थोड़ा परेशान होंगे कि कैसे भाई इस चीज़ का हल निकाला जाए और कैसे इस पर काम किया जाए, क्योंकि अगर कर्नाटक में कुछ भी होता है lok sabha चुनाव से पहले तो वो काफ़ी ख़तरनाक साबित हो जाएगा और इससे जेडीएस और कांग्रेस के रिश्ते में तल्खियाँ तो आएंगी आएंगी, साथ ही 2019 का और राज्यों में भी असर पड़ेगा और ऐसे में राहुल गांधी कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाएंगे या अपने नेताओं को समझाएंगे कि भैया आप 2019 के lok sabha चुनाव तक कोई भी अपने आप को जेडीएस के नेताओं से थोड़ा दूर रखिए, थोड़ा बयानबाजी कम करिए, वरना यह बयानबाजी आपको काफ़ी भारी पड़ सकती है। तो बहरहाल आज के इस प्रोग्राम में इतना ही। हम फिर हाजिर होंगे नए प्रोग्राम के साथ, नई खबर के साथ, नई अपडेट के साथ। तब तक आप हमारे साथ जुड़े रहें और देखते रहें SPN9news। और साथ ही साथ हम 2019 lok sabha चुनाव की आपको एक एक अपडेट देंगे, उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार।